आज हम बात करेंगे चैप्टर 6 इंटरनेट के अनुप्रयोग यानी Internet Applications. इंटरनेट का अनुप्रयोग। इंटरनेट कई सेवाओं की सुविधा देता है। चीज़ों को ऑनलाइन खरीदने बेचने से लेकर वेब ब्राउजिंग, एक स्थान से दूसरे स्थान पर फाइलों के हस्तांतरण यानी transfer of file, email, world wide web, chat room, blogging, notice board, इनके अलावा शॉपिंग एवं मनोरंजन तक की सभी सुविधाएं हमें ऑनलाइन सेवाएं ETC internet से प्राप्त होती हैं। इस अध्याय में हम इंटरनेट के कुछ महत्वपूर्ण अनुप्रयोगों का अध्ययन करेंगे एवं उन्हें समझने की कोशिश करेंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट है हमारी वीडियो पूरी देखें, लास्ट तक देखें। लास्ट में 2 मिनट्स सबसे इम्पोर्टेंट लाइन है, उसको ज़रूर पढ़ें। अब हम बात करते हैं इंटरनेट के भाग। मित्रों, अब हम बात करते हैं पहला भाग ई कॉमर्स। ई कॉमर्स एक इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स है। ई कॉमर्स के माध्यम से उत्पादन और सेवाओं की खरीद और बिक्री को दर्शाता है। सबसे महत्वपूर्ण है ई। जहाँ भी बिजनेस ऑनलाइन संबंधित या इंटरनेट संबंधित ई शब्द स्टार्ट होता है तो ई की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रॉनिक। जैसे email, electronic mail, e commerce, electronic commerce, इस टाइप से जो ई शब्द स्टार्ट होता है उसका अर्थ निकलता है इलेक्ट्रॉनिक। यदि आपके एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आए इससे संबंधित तो आप बिल्कुल फिक्स रटा हुआ समझिए, ई का मतलब होगा ई इलेक्ट्रॉनिक। इसी प्रकार हम ई कॉमर्स को 5 भागों में देख रहे हैं। मेन इसके 4 भाग होते हैं। पहला भाग होता है B2B, B2C और C2B और C2C। और एक का नया भाग मानते हैं तो उससे बोलते हैं हम मोबाइल कॉमर्स। पहला है व्यापार से उपभोक्ता यानी business to consumer. Business to consumer, जैसे हम ऑनलाइन कोई भी गुड्स परचेज करते हैं वो होता है बिजनेस टू कंज्यूमर। जैसे फ्लिपकार्ट, अमेजन, इससे हम कुछ भी खरीदेंगे तो जो बेच रहे हैं वो बिजनेसमैन है और हम खरीद रहे हैं हम कंज्यूमर हैं। फिर इसी प्रकार हम बात करते हैं बिजनेस टू बिजनेस। जैसे कंपनीज अपने ऑनलाइन सामान सेवाओं को उपभोक्ताओं को न बेचकर सीधे अन्य कंपनीज को बेचती हैं, उन्हें हम बोलते हैं B2B यानी बिजनेसमैन के द्वारा बिजनेस। जैसे उदाहरण india.alibaba.com, www.amazonbusiness.in।
ये जो गुड्स बेचते हैं क्वांटिटी में, ये बिजनेसमैन को ही सेल करते हैं, तो बिजनेस टू बिजनेस। इस प्रकार हम तीसरे पॉइंट की बात करते हैं, कंज्यूमर टू बिजनेस। क्या कंज्यूमर टू बिजनेस भी हो सकता है? इसमें देखें, जैसे आपने नाम सुना होगा www.thefreemortgagecalculator.com, ये वेबसाइट है, इसमें बिड लगती है। कंज्यूमर टू बिजनेस का मतलब हो गया हम कंज्यूमर हैं, हमारे पास बहुत सारा गुड्स रखा हुआ है जो बिजनेस के उद्देश्य से नहीं है, हमारे यूजफुल नहीं है, उस गुड्स को हम बेच रहे हैं, तो जो बिजनेसमैन आएगा उसकी बिड लगाएगा, उसको बोलते हैं हम कंज्यूमर टू बिजनेस। जैसे फॉर एग्जांपल एक स्कूल है, टेबल्स पुरानी सेल करनी है और खरीदेगा बिजनेसमैन। अब जिस रेट में जो खरीदेगा, स्कूल कंज्यूमर हो गई और खरीदने वाला बिजनेसमैन हो गया। इस टाइप से कंज्यूमर टू बिजनेस। ऐसे ही कंज्यूमर टू कंज्यूमर भी होता है। कंज्यूमर कंज्यूमर जैसे OLX, Quikr, इसमें बेचने वाला भी कंज्यूमर होता है और खरीदने वाला भी कंज्यूमर होता है। इसी प्रकार कंज्यूमर अपना सामान ऑनलाइन अन्य उपभोक्ताओं को बेचते हैं, उसे बोलते हैं हम कंज्यूमर टू कंज्यूमर। इसका एक बहुत लोकप्रिय उदाहरण है eBay, ebay.in। इसमें हम कंज्यूमर टू कंज्यूमर सामान बेच सकते हैं। ऐसे OLX भी है, क्यूकर भी है, बहुत सारी कंपनी जिसमें कस्टमर ही बेचने वाला होता है, कस्टमर ही खरीदने वाला होता है। एक हम और पॉइंट की बात करें तो बात है मोबाइल कॉमर्स। मोबाइल कॉमर्स में स्मार्टफोन्स और व्यक्ति डिजिटल सहायकों से जैसे वायरलेस हैंडहेल्ड डिवाइस माध्यम से माल और सेवाओं को ऑनलाइन खरीदारी या बिक्री की जाती है। मोबाइल कॉमर्स वास्तव में आपकी पॉकेट जेब में एक रिटेल स्टोर जैसा है। मोबाइल फ़ोन से अत्यंत लोकप्रिय होने के कारण आजकल अधिकांश e commerce website mobile enabled होती हैं। फिर मोबाइल ई कॉमर्स की कंपनीज द्वारा ऐप बना दी जाती है, उसे बोलते हैं हम मोबाइल ई कॉमर्स। इसी प्रकार ये हमारा ई कॉमर्स का टॉपिक क्लियर होता है। अब हम ई कॉमर्स में थोड़ी डीपली बात करते हैं, जिसमें पहला आता है राजस्थान ऑनलाइन स्टोर। राजस्थान सरकार ने ई बाजार पोर्टल शुरू किया है, जिसके माध्यम से राज्य के सभी नागरिक सही कीमत पर विभिन्न तरह की वस्तुओं को आसानी से खरीद सकेंगे। ई पोर्टल की मुख्य विशेषताएं निम्न है। किसी भी राज्य के नागरिक अपना ऑर्डर www.ebazaar.rajasthan.gov.in के माध्यम से दर्ज करें। इस तरह सभी ऑर्डर संबंधित जिला डाकघर में उपलब्ध ई मित्र कियोस्क में प्रदर्शित होते हैं।
OTP ग्राहकों के मोबाइल नंबर पर प्राप्त होगा जिन्होंने सामान खरीदने का ऑर्डर दिया है। वितरण डिलीवरी के दौरान ग्राहक को डाकिए को OTP दिखाना होगा। डाकघर स्पीड पोस्ट से सामान भेजेगा। ये गवर्नमेंट से चलाई गई स्कीम है, यानी गवर्नमेंट वेबसाइट है जिससे हम ऑनलाइन गुड्स खरीद सकते हैं। अब हम बात करते हैं other sites, online shopping websites. जैसे आपने सुना होगा फ्लिपकार्ट। फ्लिपकार्ट के माध्यम से न केवल किताबें बल्कि mobile phones, mobile accessories, computer, laptop, home accessories ETC, यानी करीब करीब कोई भी हम सामान इससे परचेज कर सकते हैं। इसी प्रकार दूसरी साइट है अमेजन। अमेजन ई कॉमर्स बाजार में दुनिया में सबसे बड़ी कंपनी है, भारत में सक्रिय रूप से कार्य कर रही है। ग्राहक अमेजन से उचित कीमत पर किताबें, सीडीज, इलेक्ट्रॉनिक सामान, कंप्यूटर, लैपटॉप, बहुत सारी चीज़ें हैं, गारमेंट्स वो खरीद सकते हैं। फिर बात करते हैं हम Snapdeal.com। Snapdeal पर भी बहुत कुछ उपलब्ध है। स्थानीय दैनिक सौदों से लेकर रेस्तरां, स्पा, यात्रा से लेकर ऑनलाइन उत्पाद। फिर हम बात करते हैं Paytm.com। Paytm की शुरुआत मोबाइल ई वॉलेट आधारित मोबाइल रिचार्ज और बिल भुगतान वेबसाइट के तौर पर हुई है। अब पेटीएम सस्ती कीमत पर घर की सजावट, कपड़े, लैपटॉप से मोबाइल तक सब कुछ बेच रहा है। ऐसे ही हम बात करते हैं Jabong.com। Jabong fashion and lifestyle store है जो अपने सभी उत्पादों पर भारी छूट प्रदान करता है। ये परिधान से लेकर घर की सभी ज़रूरतों को का सामान बेचने के लिए ऑफर करता है। इस प्रकार इन वेबसाइट से हम ऑर्डर देके ऑनलाइन सामान खरीद सकते हैं। अभी तक हमने बात की है ई कॉमर्स। अब हम बात करेंगे सोशल नेटवर्किंग साइट्स, सामाजिक सोशल नेटवर्किंग साइट्स, जिसमें फेसबुक, ट्विटर, ETC। Facebook के बारे में आप सभी जानते होंगे, फिर भी मैं एक बार विवरण करता हूँ। फेसबुक के कुछ मुख्य पब्लिक फीचर इस प्रकार हैं। मार्केट प्लेस, मेंबर को वर्गीकृत विज्ञापन पोस्ट करने, पढ़ने, प्रतिक्रिया करने के लिए अनुमति देते हैं। ग्रुप्स, एक जैसी रुचि वाले सदस्य एक दूसरे संपर्क कर सकते हैं और वार्तालाप या डेटा शेयर कर सकते हैं। इवेंट, सदस्य मेंबर किसी इवेंट की जानकारी दे सकते हैं और लोगों को आमंत्रित भी कर सकते हैं। फिर आता है पेजेस, सदस्य मेंबर किसी विशेष टॉपिक पर एक पेज बना सकते हैं और उसमें सदस्यों को जोड़ सकते हैं।
पेजेज में जो भी पेज क्रिएट करते हैं वही मैसेज भेज सकते हैं और सदस्य उनको देख सकते हैं या उस पर कमेंट या लाइक कर सकते हैं। प्रेजेंस टेक्नोलॉजी, सदस्य मेंबर यह जान सकते हैं कि कौन से दूसरे सदस्य ऑनलाइन हैं। ये होती है प्रेजेंस टेक्नोलॉजी, यानी चैटिंग के लिए हम चैटिंग करना चाहते हैं, कौन ऑनलाइन है कौन ऑनलाइन नहीं है, वो प्रेजेंस टेक्नोलॉजी से हम देख सकते हैं। हम मेंबर के पर्सनल प्रोफाइल पर कुछ मुख्य नेटवर्किंग कंपोनेंट्स होते हैं। इनमें फेसबुक एक सोशल नेटवर्किंग साइट है जो आपके परिवार दोस्तों आसान तरीके से संपर्क करने में मदद करता है। ये मूलतः कॉलेज छात्रों के लिए या नियर बाई लोगों को सर्च करता है। और फेसबुक आपको मैसेज भेजने, स्टेटस अपडेट करने की सुविधाएं प्रदान करता है, जिससे आप अपने दोस्तों संपर्क में रह सकते हो। आप फोटो, लिंक वगैरह शेयर कर सकते हैं और आप मैसेज इसमें शेयर कर सकते हैं। इसमें हम मार्केटिंग भी कर सकते हैं, इसमें हम चैटिंग भी कर सकते हैं और हम इसमें मित्रों से मिल सकते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं सेकंड, ट्विटर। ट्विटर एक ऑनलाइन सोशल नेटवर्किंग साइट है या सर्विस है जो यूजर को 140 करेक्टर यानी 140 करेक्टर के छोटे संदेश भेजने, पढ़ने की सुविधाएं देता है, जिन्हें ट्वीट्स कहा जाता है। पंजीकृत उपभोक्ता संदेश को पढ़ एवं प्रेषित कर सकते हैं, परंतु अन्य यूजर सिर्फ संदेश पढ़ सकते हैं। इसे कंप्यूटर एवं मोबाइल दोनों से संचालित किया जा सकता है। ट्विटर मार्च 2006 में बनाया गया था और इसके निर्माता हैं Jack Dorsey, Evan Williams, Biz Stone और नूह ग्लास। इसको जुलाई 2006 में लॉन्च किया गया था। ट्विटर के मुख्य फीचर्स इस प्रकार हैं। ट्विटर यानी ट्वीट, यह संदेश का एक भाग है जो अधिकतम 140 कैरेक्टर का हो सकता है, जिसमें खाली जगह, पंक्चुएशंस भी शामिल हैं और इसे आप बहुत छोटे मैसेज ब्लॉक की तरह समझ सकते हैं। टाइमलाइंस, तारीख के हिसाब से संदेशों का संकलन। पब्लिक टाइमलाइन से हर संदेश का संकलन होता है। जब आप ट्वीट करते हैं और आप खुद की टाइमलाइन बना लेते हैं और आपकी प्रोफाइल देखने वाले हर यूजर्स को क्रमबद्ध दिखेगी। टॉप मेनू में प्रोफाइल लिंक क्लिक करके आप खुद की टाइमलाइन देख सकते हैं। हर उपभोक्ता की एक विशेष टाइमलाइन भी होती है जिसमें हर व्यक्ति एक व्यक्ति को ट्वीट होते हैं जिसे यूजर फॉलो कर रहा होता है। आप ट्विटर पर लोगों को फॉलो कर सकते हैं एवं उन लोगों के द्वारा पोस्ट किए हुए ट्वीट पढ़ सकते हैं।
ट्विटर प्रोफाइल के सेटिंग लिंक पर क्लिक करके आप अपनी प्रोफाइल में बदलाव कर सकते हैं। एक बात का ध्यान रखें कि आपके अकाउंट सेक्शन की हर पब्लिक चीज़ पब्लिक को दिखती है। अगर आप अपना वास्तविक नाम नहीं दिखाना चाहते हैं तो आप अपना नाम बदल सकते हैं। आमतौर पर अपने चेहरे की पिक्चर को प्रोफाइल पिक्चर बनाया जा सकता है। फॉलोइंग और फॉलोवर्स। फॉलोइंग सब ट्विटर के अनुसरण के लिए प्रयोग किया जाता है। जब आप किसी ट्वीट को लगातार पढ़ना चाहते हैं और उसे फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए आपको जैसे फॉलो करना चाहते हैं उस प्रोफाइल पेज पर विजिट करना होगा एवं प्रोफाइल पिक्चर के नीचे फॉलो का ऑप्शन दिखाई देता है। इस बटन पर क्लिक करके आपके होम टाइम लाइन पर उस व्यक्ति के ट्वीट दिखाई देने लगेंगे। फॉलो एक तरफा फीचर है, जब तक कोई अपने अपडेट को गोपनीय नहीं रखता है उसे आप फॉलोइंग रिक्वेस्ट की स्वीकृति देने की जरूरत नहीं होती है। इसी प्रकार फेसबुक में भी हम कोई पिक्चर या कोई डेटा डालते हैं उसको दूसरा देख सकता है। ऐसे तो फेसबुक में कुछ फीचर्स हैं जिसमें हम प्राइवेसी के द्वारा सिक्योरिटी डाल सकते हैं, जैसे हमारे फ्रेंड लिस्ट कोई नहीं देख सके, अपने स्टेटस कोई चेक नहीं कर सके, तो वो भी उपलब्ध है और ऐसे जनरली हर कोई उसको देख सकता है। इस प्रकार फेसबुक और ट्विटर नेटवर्किंग साइट्स के बारे में हमने आपको बताया है। अब हम बात करते हैं ई लर्निंग ऑनलाइन शिक्षा। ये हमारा थर्ड पॉइंट है। ई लर्निंग या इलेक्ट्रॉनिक लर्निंग का आमतौर पर पहले मैंने बताया था ई का अर्थ होता है इलेक्ट्रॉनिक। जहाँ भी ई से वर्ड स्टार्ट होता है, ई शॉर्टकट की होता है, तो उसका अर्थ होगा इलेक्ट्रॉनिक। यदि कैसा भी किस टाइप से क्वेश्चन आए तो आप ई की फुल फॉर्म इलेक्ट्रॉनिक कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं ई लर्निंग या इलेक्ट्रॉनिक लर्निंग का अर्थ आमतौर पर एक कंप्यूटर या इंटरनेट आधारित पीसी का उपयोग कर ज्ञान अर्जित करने के लिए होता है। एक अच्छे ई लर्निंग टूल की सहायता से आप घर में ही अपनी कक्षा या क्लासरूम बना सकते हैं और प्रभावी शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। आज के टाइम में धीरे धीरे लोग ई लर्निंग पे ही जा रहे हैं। कई इंस्टीट्यूट ऐसे भी हैं जो ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं और ऑनलाइन स्टूडेंट क्लास ले रहे हैं। ई लर्निंग से सबसे बड़ा फायदा है हमारा टाइम बच रहा है और जब भी हम फ्री रहे हम उसको पढ़ सकते हैं। इसके अलावा इसमें ई लर्निंग में पहला आता है MOOC, Mozilla open online course. यह एक ऑनलाइन कोर्स पोर्टल है जो लोगों को ऑनलाइन कोर्सेज के माध्यम से ज्ञान अर्जित करने का मौका देता है। MOOC दूरस्थ डिस्टेंस एजुकेशन के मामले में नया डेवलपमेंट है जिसे पहली बार 2008 में शुरू किया गया था। 2012 तक ये बहुत लोकप्रिय हो चुका था।
MOOC portal के प्रमुख उदाहरण है जैसे EDX, यह एक विशाल ओपन कोर्स है। MOOC प्रदाता कंपनी है। यह विश्व भर के छात्रों को अलग अलग विषयों में यूनिवर्सिटी स्तर के कोर्सेज कराती है। इनमें काफ़ी कोर्सेज मुफ्त भी होते हैं। यह अपने लर्निंग प्लेटफॉर्म का छात्रों द्वारा कैसे उपयोग किया जाता है इसके ऊपर अनुसंधान भी करते हैं ताकि उसे बेहतर बनाए जा सके। इसी प्रकार दूसरा आता है यूडेसिटी। यद्यपि इसकी शुरुआत विश्वविद्यालय आधारित पाठ्यक्रम यूनिवर्सिटी स्टाइल कोर्स से हुई थी, लेकिन अब यह पेशेवरों के लिए व्यावसायिक पाठ्यक्रम को भी चलाते हैं। अब इसमें तीसरा आता है कोर्सेरा। कोर्सेरा एक लाभदायक शैक्षणिक प्रौद्योगिकी संगठन है। कोर्सेरा ऑनलाइन कोर्स चलाने के लिए विश्वविद्यालयों और अन्य संगठनों के साथ मिलकर काम करता है ताकि कुछ पाठ्यक्रम ऑनलाइन उपलब्ध कराए जा सके, जैसे भौतिक इंजीनियरिंग, मानविकी, चिकित्सा, जीव विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, गणित, व्यवसाय, कंप्यूटर विज्ञान, digital marketing and data science etc। अब हम बात करते हैं खान अकेडमी। खान अकेडमी एक गैर लाभकारी शिक्षा संस्था है जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शिक्षित करने के लिए एक सरल सुलभ मंच प्रदान करती है। इस प्रकार हमने बात किया MOOC। अब हम बात करते हैं आजीविका पोर्टल राजस्थान सरकार, यानी livelihood portal government of Rajasthan. इसमें हम बात करते हैं कौशल रोजगार उद्यमिता विभाग ने नागरिकों को विभिन्न सूचनाएं और सेवाएं प्रदान करने के लिए रोजगार और आजीविका पोर्टल की शुरुआत की है और इन्हें http www.employment.livelihoodsrajasthan.gov.in वेबसाइटों से उपयोग में लिया जा सकता है। विभाग के मुख्य उद्देश्यों में शामिल है रोजगार विनिमय अधिनियम 1959 यानी 1959 और नियम 1960 के प्रावधानों को सुनिश्चित करता है। नौकरी तलाशने वालों को विभिन्न स्वयं रोजगार योजनाओं के बारे में जानकारी एकत्रित और प्रचारित करता है। SC, ST, OBC, दिव्यांग, महिला, कमजोर वर्ग, नौकरी चाहने वालों की सहायता के लिए विशेष योजना है। इसी प्रकार rkcl, RS, LDC, ITI निम्नलिखित निकायों यानी स्किल मैन पावर डेटा का विलय करना और राज्य के लिए कौशल पुल बनाने में मदद करता है। अब हम बात करते हैं राज ई ज्ञान। राजस्थान सरकार ने स्कूलों में शिक्षा स्तर को सुधारने के लिए और डिजिटल इंडिया की अवधारणाओं को वास्तविकता में बदलने के लिए शैक्षणिक पोर्टल राजस्थान ई ज्ञान की शुरुआत की है।
जिसमें सभी कक्षा के छात्रों के लिए हर विषय की डिजिटल पाठ्यक्रम सामग्री उपलब्ध कराना सुनिश्चित किया है। ई सामग्री ई कंटेंट के रूप में स्कूल स्तरीय सामग्री, पाठ, पावर पॉइंट, एनिमेशन, ऑडियो, ई पुस्तक छात्रों, परामर्शदाताओं, एजुकेशनल और अभिभावकों को प्रदान की जा रही है। इसके बाद में आता है उच्च और तकनीक शिक्षा पोर्टल राजस्थान सरकार, यानी high and technical education portal government of Rajasthan. उच्च और तकनीक शिक्षा पोर्टल में www.ste.rajasthan.gov.in निम्न विभागों से सूचना और सेवाओं को जोड़ती है। उच्च शिक्षा अंतर्गत DCE विभाग, तकनीक शिक्षा अंतर्गत DTE, तकनीक शिक्षा निदेशालय है। इस पोर्टल का मूल रूप से नागरिकों को राज्य के विश्वविद्यालयों तकनीक शिक्षा पाठ्यक्रमों अंतर्गत विभिन्न उच्च शिक्षा पाठ्यक्रमों के लिए आवेदन करने में मदद करता है। इस प्रकार हम बात करते हैं अब IIT द्वारा मुफ्त पाठ्यक्रम, free course by IIT। National programme on technology enhanced learning NPTEL मानव संसाधन विकास मंत्रालय MHRD द्वारा प्रायोजित एक प्रोजेक्ट है, जिसके तहत इंजीनियरिंग, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, प्रबंधन, मानविकी में ऑनलाइन वेब और वीडियो पाठ्यक्रमों के माध्यम से ई लर्निंग की जा सकती है। ये 7 IIT और IISc Bangalore द्वारा की गई एक संयुक्त पहल है। अन्य चयनित प्रमुख संस्थान एसोसिएट पार्टनर इंस्टीट्यूशन के रूप में कार्य करते हैं। पाठ्यक्रम सूची देखने के लिए या ऑनलाइन रजिस्टर करने के लिए http://nptel.ac.in/course.php या डायरेक्ट आप लिख सकते हैं nptel.ac.in/course.php, इस पे आप देख सकते हैं। फिर हम बात करते हैं स्वयं पोर्टल। स्वयं पोर्टल swayam.gov.in यानी swayam.gov.in platform मानव संसाधन विकास मंत्रालय और अखिल भारतीय तकनीक शिक्षा परिषद द्वारा school, under graduate, post graduate, engineering, कानून एवं अन्य व्यवसायिक कोर्स को कवर करने के लिए विकसित किया गया है। इसी प्रकार हम बात करते हैं स्वयं आयोजित पाठ्यक्रम की सामग्री 4 तरह की होगी, जैसे वीडियो व्याख्यान, विशेष रूप से तैयार की रीडिंग सामग्री जिसे डाउनलोड प्रिंट किया जा सकता है, परीक्षा और क्विज माध्यम से आत्म मूल्यांकन परीक्षण, संदेह का समाधान करने के लिए एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म।
इस प्रकार ये सभी ई लर्निंग या ऑनलाइन एजुकेशन की वेबसाइट्स है। अब हम बात करते हैं open resource cloud based storage. पहला है इसमें राज इवोलेट, दूसरा है गूगल ड्राइव या वन ड्राइव। इसका मीन्स है जो भी हमारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है हम इनमें सेव कर सकते हैं। सबसे पहला आता है इसमें राज इवोलेट। राज इवोलेट एक डिजिटल दस्तावेज प्रबंधक सेवा है। यह पोर्टल आधिकारिक दस्तावेजों और प्रमाण पत्रों को डिजिटल सत्यापन की सुविधा देता है, इसलिए यह कागजी कार्रवाई की आवश्यकता को कम करता है। इसी प्रकार इसकी साइट है ई वॉलेट यानी evault.rajasthan.gov.in। इसी प्रकार दूसरा है गूगल ड्राइव या वन ड्राइव। गूगल ड्राइव में हम क्लाउड स्टोरेज के रूप में एक ऑफिस टूल का पूरा सेट जुड़ा होता है। इसमें MS processor applications यानी एक्सेल, PPT builder सहित इस सेवा के साथ सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। गूगल में हमें खाता खोलना होता है और आप आसानी से गूगल ड्राइव तक पहुंच सकते हैं। drive.google.com पर जाना होगा। इस सेवा को सक्षम करना होगा यानी इसको इनेबल करना होगा। गूगल ड्राइव में आपको निःशुल्क एक सीमित स्टोरेज मिलता है जिसमें आप फोटो, वीडियो, दस्तावेज, फोटोशॉप फाइल या कोई डेटा अपना या सॉन्ग्स ये आप इसमें स्टोर रख सकते हो और जहां जरूरत पड़े वहां लॉगिन करके इसको आप देख सकते हो। फिर बात करते हैं हम Microsoft one drive. One drive Microsoft का क्लाउड स्टोरेज सॉल्यूशन है जो विंडोज़ 8 और 10 का उपयोग करते हैं। उनके ऑपरेटिंग सिस्टम में वन ड्राइव निहित होता है। यह एक फाइल एक्सप्लोरर है। आपको कंप्यूटर की हार्ड ड्राइव पर सभी फाइलों को एक साथ दिखाई देता है, हालांकि इसका इस्तेमाल कर सकता है। नवीनतम विंडोज के लिए डेस्कटॉप ऐप डाउनलोड करके one drive, Android OS, Windows phone और एक्सबॉक्स ऐप द्वारा इसका उपयोग किया जा सकता है। इसके द्वारा, इन ऑप्शन के द्वारा हम डेटा सेव कर सकते हैं यानी स्टोरेज कर सकते हैं। जब हमें यूज हो उसको हम डाउनलोड कर भी सकते हैं। अब हम बात करते हैं जॉब सर्च एंड रजिस्ट्रेशन यानी नौकरी की खोज और पंजीकरण। इसमें इसको हमने तीन भागों में बांटा है: employment department, government of India, private job websites popular, national career service NCS portal. इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं employment department, government of India. रोजगार विभाग ने राज्य के बेरोजगार युवाओं को सूचना और सेवाएं देने के उद्देश्य से एक आजीविका पोर्टल की शुरुआत की है। इस पोर्टल को बेरोजगार युवकों को और अन्य हितधारकों के द्वारा employment.livelihoodsrajasthan.gov के माध्यम से देखा जा सकता है, जैसे employment.livelihoods.rajasthan.gov.in। Portal पर राज्य के नागरिक जिनको नौकरी की जरूरत है वह स्वयं रजिस्टर कर सकते हैं। वैकेंसीज होने पर वो आवेदन कर सकते हैं। इससे एम्प्लॉयर के पास टैलेंट पूल उपलब्ध हो जाता है। संबंधित राज्य के विभाग समय समय पर आर्थिक रूप से कमजोर सामाजिक वर्गों के लिए रोजगार मेले का संचालन करते हैं। यह पोर्टल बेरोजगारी भत्ते के वितरण और विभिन्न पाठ्यक्रम प्रशिक्षण सुविधाओं के लिए व्यावसायिक मार्गदर्शन प्रदान करने में भी मदद करता है। इसके बाद हम बात करते हैं निजी नौकरी वेबसाइट जैसे naukri.com। Naukri.com देश की सबसे बड़ी ऑनलाइन नौकरी पोर्टल में से एक है, जो IT, marketing, sales, chemical, medical, health, pharma जैसे सभी संभावित क्षेत्रों में क्लाइंट्स और कंपनियों का बड़ा नेटवर्क प्रदान करती है। वेबसाइट है naukri.com। यह पहली बार 1997 में अस्तित्व में आई थी। इसी प्रकार दूसरी वेबसाइट है monster.com। यह एक और लोकप्रिय जॉब वेबसाइट है जिसमें नौकरी प्रदाताओं और नौकरी चाहने वालों का व्यापक नेटवर्क है। यह एम्प्लॉयर एवं जॉब सीकर के लिए सभी क्षेत्रों में व्यापक संभावनाएं प्रदान करता है। इसी प्रकार timesjob.com, यह साइट जो टाइम्स समूह की एक सहायक कंपनी है, तेजी से भारत में शीर्ष नौकरी साइटों में से एक बन गई है। यह नौकरी चाहने वालों और नौकरी प्रदाताओं के लिए सभी क्षेत्रों में शानदार अवसर प्रदान करती हैं। इसमें जॉब सीकर्स और वर्कर यानी वर्क पोर्टफोलियो एवं वर्क सिंपल्स होने वाले एम्प्लॉयर के साथ शेयर कर सकता है। अब हम तीसरा पॉइंट पर बात करते हैं, national career service. National career service या राष्ट्रीय करियर सेवा प्रोजेक्ट श्रम और रोजगार मंत्रालय भारत सरकार की एक पहल है, जिसका उद्देश्य त्वरित और कुशल करियर संबंधी सेवाएं प्रदान करना है। इससे नियोक्ताओं को सही कौशल प्रदान करने और रोजगार सर्जन यानी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के उद्देश्य से शुरू किया गया है। इसकी वेबसाइट है www.ncs.gov.in। इसके तहत करियर केंद्र यानी करियर सेंटर शुरू किए गए हैं, जहां पर युवाओं को नौकरी संबंधी सभी तरह की सहायता और युवाओं की करियर काउंसलिंग की जाती है। इस प्रकार हमने बात की है जॉब सर्च एंड रजिस्ट्रेशन संबंधित। हम इंटरनेट में बात करते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिशन यानी ऑनलाइन फॉर्म भरना।
राजस्थान सरकार ने एक ही स्थान पर विभिन्न प्रकार के सब्सिडी, अनुदान, पंजीकरण की सूचना प्रदान करना और उनके लिए आवेदन अप्लाई करने के लिए अनूठी पहल की है। इसे राजस्थान सरकार पोर्टल माध्यम से उपयोग किया जा सकता है। पोर्टल का नाम है rajasthan.gov.in। इसको आप ओपन करके देख सकते हो, इसमें आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। इसमें सबसे पहला आता है राजस्थान लोक सेवा आयोग, राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन। यह पोर्टल उम्मीदवारों को राज्य सरकार की विभिन्न दिक्कतें के आवेदन भरने की सहायता करता है, प्रदान करता है और आगे उसकी परीक्षा परिणाम एवं बाद में चयन प्रक्रिया को ट्रैक करता है। इसे आप rpsc.rajasthan.gov.in website पर एक्सेस कर सकते हैं। राजस्थान अधीनस्थ एवं मंत्रालय सेवा चयन बोर्ड यानी Rajasthan subordinate and ministerial service selection board यानी RSMSSB board को संबंधित भर्ती नियमों के अनुसार निम्नलिखित परीक्षाएं, व्यावसायिक परीक्षाएं, व्यक्तिगत साक्षात्कार आयोजित एवं समर्थ, सक्षम, उच्च कुशलता युक्त व्यक्तियों को भर्ती करने के उद्देश्य से बनाया गया है। इसकी वेबसाइट है rsmssb.rajasthan.gov.in से शुरू किया गया है, जहां नागरिक पोस्ट किए गए हैं विभिन्न पदों के बारे में जानकारी ले सकते हैं। इसी प्रकार अब हम बात करते हैं डिजिटल हस्ताक्षर यानी डिजिटल साइनिंग। जिस प्रकार आजकल संगठन कागजी कार्रवाई में स्याही हस्ताक्षर स्टैम्प से दूर हो रहे हैं और डिजिटल सिग्नेचर की जरूरत हो रही है, इसे हम इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर के रूप में भी जान सकते हैं। डिजिटल सिग्नेचर के द्वारा डिजिटल दस्तावेजों को प्रमाणित कर उसे स्वीकृति प्रदान की जाती है। डिजिटल हस्ताक्षर, पहला डिजिटल हस्ताक्षर ओरिजिनल एवं अनमोडिफाइड दस्तावेजों को साबित करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। डिजिटल हस्ताक्षर PDF documents, email संदेश, वर्ड प्रोसेसिंग डॉक्यूमेंट के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है। डिजिटल हस्ताक्षर ई-कॉमर्स सॉफ्टवेयर वितरण, वित्तीय लेन देन, अन्य ऐसी परिस्थितियों का उपयोग किया जा सकता है जहां धोखाधड़ी से बचने की जरूरत होती है। किसी दस्तावेज पर डिजिटल हस्ताक्षर करने के लिए आपके पास एक डिजिटल यूनिक आईडी होनी चाहिए। यह यूनिक आईडी विभिन्न प्रमाणन संस्था जैसे वेरीसाइन, इकोसाइन से प्राप्त किया जा सकता है। एक डिजिटल आईडी होने के बाद आप ऐसे प्रोग्राम के साथ पंजीकृत कर सकते हैं जो डिजिटल हस्ताक्षर को सपोर्ट करते हो, जैसे Adobe Reader, Microsoft Outlook ETC।
इसी प्रकार ई साइन यानी राज ई साइन, राजस्थान सरकार ने सूचना प्रौद्योगिकी IT अधिनियम 2000 के तहत राज ई साइन को वैध डिजिटल हस्ताक्षर के रूप में अधिकृत किया है। राज ई साइन एक ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक हस्ताक्षर सेवा है जिसे सभी सरकारी एप्लीकेशन के साथ एकत्रित किया जा रहा है ताकि सभी आधार UID धारक नागरिकों को दस्तावेजों को डिजिटल हस्ताक्षर करने की सुविधा मिल सके और सभी सरकारी अधिकारियों को कार्य एवं दस्तावेजों को इलेक्ट्रॉनिक रूप से प्रमाणित करने में अधिकृत करने की सुविधा मिल सके। ई साइन की विशेषताएं: आसान एवं सुरक्षित, कहीं भी कभी भी जानकारी को डिजिटल रूप से हस्ताक्षर करने के लिए आसान और सुरक्षित तरीका, कानूनी तौर पर मान्य हस्ताक्षर सुविधा, लचीला एवं लागू करने में आसान। राज ई साइन राज्य के प्रत्येक आधार धारित निवासी को कानूनी रूप से वैध इलेक्ट्रॉनिक हस्ताक्षर सेवा तक आसान पहुंच प्रदान करता है। सुरक्षित ऑनलाइन सेवा, राजस्थान फ्रेमवर्क प्रत्येक इलेक्ट्रॉनिक हस्ताक्षर दस्तावेजों को एक पूर्ण दस्तावेज या मेटा डेटा के रूप में उपयोग करने के लिए होगा। राज्य के निवासियों के लिए ई साइन राज ई वॉलेट के साथ इंटीग्रेटेड है, जो राज ई वॉलेट पर पंजीकृत प्रत्येक नागरिक को इलेक्ट्रॉनिक हस्ताक्षर की सुविधा देता है। इस प्रकार आज हमने बात की है चैप्टर 6 इंटरनेट का अनुप्रयोग। सभी को धन्यवाद, सभी मित्रों को धन्यवाद। आप सभी को वीडियो वॉच के लिए धन्यवाद। हमारा वीडियो बनाने का उद्देश्य इतना सा है, आज के टाइम में बुक्स पढ़ने के बजाय हर व्यक्ति क्वेश्चन सुनना ज़्यादा पसंद करता है। यदि आप सुनेंगे पढ़ेंगे तो आपको पॉइंट्स जल्दी याद हो जाएंगे। इसके अलावा हम कोशिश कर रहे हैं बुक्स को शॉर्ट रूप में आपको प्रस्तुत कर सकें। इसके अलावा आगे मोस्ट क्वेश्चंस हैं, मोस्ट पेपर है और भी कोई गाइड है वो हम आपको प्रस्तुत करते रहेंगे। उसके लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और भी वीडियो देखनी हो तो ssitjaipur.com/video_gallery.php या ssit.qsfind.com पर भी जाके देख सकते हैं। यदि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आगे आने वाली वीडियो आपको ऑटो मिल जाएगी। यदि आपका या अपने परिवार में या और अपने रिलेशन में किसी का एग्ज़ाम हो या होएगा तो उनके लिए लाभदायक रहेगी। एग्ज़ाम से पहले हम मोस्ट क्वेश्चन भी भेजेंगे और हो सका तो मोस्ट पेपर भी आप तक उपलब्ध हो सकता है। उसके लिए नीचे आप देखेंगे सब्सक्राइब रेड कलर में लिखा हुआ आ रहा है, उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ग्रे कलर में बदल जाएगा और लिखा हुआ आ जाएगा सब्सक्राइब्ड। इसका मतलब आप सब्सक्राइब कर चुके हैं। जैसे सब्सक्राइब लिखा हुआ आएगा उसके पास में आपको बेल भी दिखाई देगी। बेल पे जैसे आप क्लिक करोगे तो उसमें तीन ऑप्शन आएंगे, जिसमें पहला ऑप्शन है ऑल, उस पर क्लिक करेंगे तब भी हम आपको वीडियो भेजते हैं वो आप तक आसानी से पहुंच जाएगा और उसमें आपको हेल्प मिल सके। धन्यवाद सभी मित्रों, धन्यवाद।